सो नाउ यहाँ पे हम इंफॉर्मेशन लेंगे यूज़र की। जब हम चेकआउट करेंगे तो मुझे नहीं लगता कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेने की ज़रूरत है। एड्रेस वगैरह हमको लेना नहीं है। मोबाइल नंबर अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पे ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ठीक है, तो हम कुछ बेसिक चीज़ें हैं जैसे कि नेम, मोबाइल नंबर ले लेंगे, यूज़र का ईमेल ले लेंगे। तो यूज़र का जो ईमेल है और उसका जो आ, नेम है वो तो हमारे पास पहले से होगा क्योंकि यूज़र लॉग्ड इन है, और अगर यूज़र लॉग्ड इन है तो वो जो ईमेल और नेम है वो हम पहले से फिल करके देंगे और यूज़र उसको एडिट कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो जो यूज़र लॉग्ड इन रहेगा उसके अकाउंट में ये जो कोर्स है वो ऐड हो जाएगा, बट जो मोबाइल नंबर और ये सारी चीज़ें हम उसके नोट्स में भी यहाँ पे ऐड करेंगे। ओके, सो इसका फुल इन्फॉर्मेशन के लिए आप पूरा एपीआई रेफरेंस में जा सकते हो और देख सकते हैं नोट्स में आपको क्या चीज़ें ऐड करनी है। तो वैसे तो यहाँ पे डिक्शनरी ऐड करना होता है, तो हम आगे देखेंगे, ठीक है। सो अमाउंट तो मैं खुद यहाँ पे ऐड करूँगा, यूज़र ऐड नहीं करेगा, और फिर भी हम चेकआउट पेज में दिखाएंगे कि आप कितना पे करने वाले हो। ओके, तो आइए एक यहाँ पे फॉर्म क्रिएट कर लेते हैं यूज़र के लिए। ओके, सो मुझे नहीं लगता कि कुछ यहाँ पे फॉर्म बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि जो भी डेटा हम प्रोवाइड करने वाले हैं वो तो यूज़र लॉगिन जैसे ही होगा। तो यूज़र लॉगिन जब होगा तो उसका जो ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट से हम उसका नाम ले लेंगे, ईमेल ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको ईमेल चेंज करना है, नेम चेंज करना है, तो वो यहाँ पे चेंज करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब आप रेजर पे का जो पेमेंट वाला जो पेज ओपन होता है उसमें आपको अगेन फिल करने का ऑप्शन आता है, तो आप वहाँ पे चेंज कर सकते हो ये सारी चीज़ों के। तो आप अगर जाते हैं Razorpay dot com doc slash payments gateway slash quick integration में, तो यहाँ पर देखेंगे इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन इंट्रोडक्शन मिलेगा। यहाँ पे हमने देखा था पेमेंट फ्लो क्या होता है। ओके, तो यहाँ पर आपको टेस्ट करने के लिए भी एक मिल जाएगा। ये देखिए आप पे विथ रेजर पे का एक बटन दिया, इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखेंगे यहाँ पे फ़ोन नंबर देने का ऑप्शन और ईमेल देने का ऑप्शन मिल रहा है। तो हम अलग से चेकआउट फॉर्म ना क्रिएट करके जस्ट वहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दिखा सकते हैं कि ये वाला जो कोर्स है आप इसको चेकआउट करने वाले हैं, तो इस बटन पे क्लिक कीजिए तो ये वाला जो पॉपअप है इसको हम ओपन कर देंगे। ओके, तो इस तरह से हम इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो आगे करने वाले हैं। सो now चलते हैं चेकआउट पेज में। तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा checkout dot H T M L, ये आ गया। ओके ओके, सो ये आ गया यहाँ पे checkout H T M L. यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है you are going to enroll in this course. Okay, तो यहाँ पे मेरे पास ये कोर्स ऑब्जेक्ट आ चुका है। इस कोर्स ऑब्जेक्ट को मैं कार्ड में शो करना चाहता हूँ। मैंने कहा आपको यहाँ पे फॉर्म में नहीं बना रहा हूँ, तो मैं इस फॉर्म को यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ। सो मैं इस फॉर्म को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। ये मैंने रिमूव कर दिया। आ, इसके बाद हमको यहाँ पे कार्ड दिखाना है, तो आपको याद होगा हमने home dot H T M L में कार्ड का डिज़ाइन बनाया था। ये देख सकते हो, ये है कार्ड का डिज़ाइन। तो मैं इस कार्ड को यहाँ से कॉपी करूँगा। ओके, सो ये रहा यहाँ पे card call M X auto है, इसको मैं इतना यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया, checkout dot H T M L में आएंगे, यहाँ पे हमने पेस्ट किया, क्योंकि यहाँ पे कोई कॉलम एंड रो का कॉन्सेप्ट नहीं है अभी फिलहाल के लिए, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ। ओके, ना हमने सेव किया। अब यहाँ पे देखेंगे कोर्स डॉट नेम लिखा है, कोर्स डॉट डिस्काउंट, जो भी कोर्स का जो भी कार्ड होगा वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। ओके, ना वापस चलते हैं, एक बार पेज को रीलोड करेंगे तो यहाँ पर ये देख सकते हो जो बेसिक कार्ड था वो अब यहाँ पे आ चुका है, जस्ट मैंने कॉपी पेस्ट किया हुआ है। ओके, हाँ तो यहाँ पे जो इनरोल नाउ और सो मोर का बटन है इसको दिखाने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है अब, क्योंकि हम तो इनरोल नाउ पे क्लिक करके ही यहाँ पे आए हुए हैं। तो जो कार्ड फूटर है मैं इसको यहाँ से रिमूव कर दूंगा। ये मैंने रिमूव किया, वापस आते हैं, कहाँ पे रिमूव कर दिया, परफेक्ट है, चेकआउट पेज में हमने रिमूव किया हुआ है। Now page को रिलोड किया तो ये यहाँ पे रिमूव हो चुका। तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पे दिखा सकता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली मैं यहाँ पर आ, यहाँ पर मैं इस कार्ड को दिखा दूंगा, यहाँ पे उसका नाम दिखा दूंगा, then payable amount कितना है वो दिखाऊंगा, then continue to checkout का बटन यहाँ पे दिखाऊंगा। आ, तो कंटिन्यू टू पेमेंट का बटन मैं दिखाऊंगा, तो कंटिन्यू हो जाएंगे हम पेमेंट के लिए। तो अगेन मुझे row and row and column का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे यूज़ करना है। तो चलते हैं वापस, और पहले तो ये जो इनरोलमेंट का जो ये लिखा हुआ है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। ओके परफेक्ट है ना, सेव किया। एम एक्स ऑटो है इसमें, अब मुझे यहाँ पे कॉलम क्रिएट करना है इसको, तो मैंने इसको कॉल क्लास अप्लाई किया इसमें। ना ये वाला जो डिव है मैं इसको एक रो में क्रिएट कर देता हूँ, तो मैंने यहाँ पर क्लास अप्लाई किया, आ, हमने यहाँ पर क्लास अप्लाई किया, क्लास में हमने अप्लाई किया रो क्लास। ओके सो ये हो गया यहाँ पे रो। इसके बाद मुझे इसके बाद यहाँ पर एक और डिव ऐड करना है। ओके ये मैंने डिव ऐड किया, इसमें भी मैं एक क्लास अप्लाई करूँगा, क्लास में मैंने कहा कॉलम। ओके now save किया, वापस चलते हैं पेज में, रिलोड किया तो ये देख सकते हो इस साइड आ गया, यहाँ पे थोड़ा सा गैप होगा। नाउ यहाँ पे हम कोर्स का नाम दिखा सकते हैं, तो कोर्स का नाम तो वैसे यहाँ पे दिख रहा है, फिर भी हम यहाँ पे अलग से दिखा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगा एक और डिव मैंने ऐड किया, इसके बाद मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ ऐड कर देता हूँ, उसमें क्लास अप्लाई कर देता हूँ। मैंने इसमें क्लास अप्लाई किया डिस्प्ले, डिस्प्ले मैंने शायद एक common dot C S S create किया था, देख लेते हैं। Common dot C S S मैंने डिस्प्ले थ्री और फोर के लिए मैंने कोई सी एस एस नहीं लिखा, तो दिखाऊंगा मैं आपको मैं यहाँ पे क्यों लिखना चाहता हूँ ये। अब यहाँ पे हमें कोर्स का नाम दिखाना है, सो यहाँ पे मैं कहूँगा मेरे पास जो कोर्स ऑब्जेक्ट है उसका मुझे नेम प्रिंट करना है। परफेक्ट है ना पेज को रिलोड किया तो ये कोर्स का जो नाम है काफ़ी बड़ा दिख रहा है। सो यहाँ पे डिस्प्ले फोर में काफ़ी बड़ा हो जाता हूँ, मैं एक डिस्प्ले यहाँ पे फाइव अप्लाई करूँगा और डिस्प्ले फाइव का यहाँ पे सी एस एस अप्लाई करूँगा common dot C S S में। सो यहाँ पर हम common dot C S S में डिस्प्ले फाइव के लिए सी एस एस अप्लाई करेंगे। नाउ इसमें मुझे क्या करना है, मुझे जो फॉन्ट साइज़ है उसको थोड़ा सा बड़ा करना है, तो ये फॉन्ट साइज़ इसको मुझे थोड़ा सा बड़ा करना है। तो यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगा फॉन्ट, मैंने कहा साइज़ is equal to, हमने यहाँ पर कहा थर्टी फाइव पिक्सल्स का मुझे यहाँ पे साइज़ रखना है। रिलोड किया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि जो common dot C S S है वो हमने अप्लाई नहीं किया। तो जो common dot C S S है मैं उसको हर पेज में अप्लाई ना करके एक बार हेडर में ऐड कर दूंगा। ओके तो चलते हैं हेडर में। सो पहले तो चलते हैं हम home dot H T M L है ये हमारा, इसके बाद था कोर्स पेज था यहाँ पे। सो ये है course page, sorry okay now यहाँ पे मैं सर्च करूँगा course page dot H T M L. Okay यहाँ पर हमने ऐड किया हुआ था फाइल्स को, स्टैटिक फाइल्स कैसे ऐड करते हैं, तो सिंपली हम वहाँ पर स्टैटिक का यूज़ करते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर ये किया और उसके पहले आपको यहाँ पर लोड भी करना होता है। तो जो लोड करने वाली लाइन है मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, जब base dot H T M L में चलते हैं। सो ये रहा base dot H T M L.
यहाँ पर हमें लोड करना है। सो टॉप पे मैं कहता हूँ लोड स्टैटिक। नाउ इसके बाद हमको क्या करना है, कॉपी करना है स्टैटिक वाला लाइन। तो हम आएंगे again course dot course page dot H T M L में। स्टैटिक फाइल लोड करने का तरीका ये है। तो यहाँ पे मैंने common dot C S S को अप्लाई किया यहाँ पे। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको मुझे यहाँ पे अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा क्यों, क्योंकि ये हर पेज में base dot H T M L तो है ही, तो यहाँ से मैं उसको कट कर देता हूँ। नाउ चलेंगे base dot H T M L में और यहाँ पर हमें लिंक के अंदर कहाँ है ये टाइटल, यहाँ पर है ये टाइटल, अगेन यहाँ पे टाइटल है तो पहले तो इसको रिमूव कर देते हैं। ये हेड, तो डायरेक्टली मैं यहाँ पर ही इसको इंपोर्ट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको यूज़ करूँगा static course dot common dot C S S. Okay, अब वापस चलते हैं, एक बार टेस्ट करेंगे। रीलोड किया तो यहाँ पे देखोगे ये इफेक्ट आपको दिखने लगा है। ओके, सो यहाँ पर मैंने कोर्स का नाम दिखाया, इसके नीचे एक लाइन ऐड करूँगा मैं तो थोड़ा सा लुक यहाँ पे अच्छा जाएगा। नाउ चलते हैं checkout page dot H T M L में, यहाँ पर हम एक एच आर ऐड करेंगे, परफेक्ट है। Now reload किया पेज को, सो ये आ गया। ओके, नाउ यहाँ पर हम पेबल अमाउंट दिखाएंगे, कितना अमाउंट पेबल है, ठीक है। ऐसा इसलिए कि देखो यहाँ पे तो अमाउंट दिख रहा है, ये तो उसका एम आर पी और प्राइस है। ओके, बट अगर मैं यहाँ पे बाद में कूपन कोड वगैरह ऐड करता हूँ तो उसके इसमें मैं कूपन कोड अप्लाई करके यहाँ पर कूपन कोड अप्लाई करने का कुछ ब्रैकेट बना सकता हूँ, एक इनपुट फील्ड बना सकता हूँ, तो उसके लिए ये जो जगह है ये खाली रहेगा यहाँ पे। तो यहाँ पर मैं दिखाऊंगा पेबल अमाउंट कितना है। ओके, सो अगेन मैं इस लाइन को यहाँ से कॉपी कर देता हूँ एंड then इसके बाद मैंने यहाँ पर उसको पेस्ट किया, डिस्प्ले फाइव है, यहाँ पर मैं कह देता हूँ पेबल अमाउंट। ओके, सो मैंने यहाँ पर कहा payable, payable amount, payable amount, payable amount कितना है, तो मैं इसको बोल्ड में दिखाना चाहता हूँ, तो मैंने बोल्ड टैग का यहाँ पे यूज़ किया। नाउ यहाँ पर मैं डायनेमिक वैल्यू इंसर्ट करना है, सो हम यहाँ पे कहेंगे कोर्स डॉट, तो हमें डिस्काउंट के बाद कितना प्राइस हो रहा है वो मुझे यहाँ पे कैलकुलेट करना है। ओके, सो डिस्काउंट के बाद क्या प्राइस है वो मैं कैसे कैलकुलेट करता हूँ, तो मैं यहाँ पे कॉल करता हूँ ये वाला function, okay, calculate sale price. Okay, ये हमने क्रिएट किया हुआ है, ये कहाँ पे क्रिएट किया हमने, इसको फिल्टर सिंपल टैग क्रिएट किया, कस्टम सिंपल टैग, और यहाँ पे मैं यूज़ कर पा रहा हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे लोड भी किए हैं कस्टम टैग्स को। परफेक्ट है। Now same चीज़ मुझे यहाँ पे कॉपी करना है, तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करूँगा। तो हमने क्या किया, कैलकुलेट सेल प्राइस को कॉल किया, कोर्स का जो प्राइस है उसको पास किया, कोर्स का डिस्काउंट पास किया, वैल्यू वेरिएबल में इसको होल्ड किया, देन वैल्यू को हमने रूपी सिंबल के साथ यहाँ पे प्रिंट किया है। ओके, नाउ रिलोड किया तो क्या आया, payable amount is equal to one ninety nine. Now यहाँ पे एक बटन दिखाएंगे कंटिन्यू टू पेमेंट का। सो चलते हैं आगे और यहाँ पर हमें एक बटन ऐड करना है इस डिव के अंदर। तो यहाँ पर मैं एक बटन ऐड करूँगा। सो यहाँ पर हमने कहा बटन, आ, इसमें मैं एंकर ऐड कर देता हूँ, ठीक है। एंकर में हम नेक्स्ट लिंक पे आगे जाएंगे। नाउ एक एंकर टैग ऐड किया, इस पर मैं एच रेफ करूँगा। एच रेफ में अभी मैं कुछ डिसाइड नहीं किया है, जस्ट हैश ऐड कर देता हूँ, हम देखेंगे आगे क्या करना है। नाउ मैं यहाँ पे कहूँगा कंटिन्यू Continue to payment okay ये आ गया continue to payment now reload किया ओके तो ये आ गया कंटिन्यू टू पेमेंट का बटन तो उसको मुझे बटन में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे मैं क्लास अप्लाई कर सकता हूँ बूटस्ट्रैप क्लास का नाम है बटन देन उसको मैं बटन लाइट क्रिएट करना चाहता हूँ, इसमें मैं एक बॉर्डर भी ऐड करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर हम कहेंगे बॉर्डर ओके now reload किया तो यहाँ पर देखेंगे कि लाइट बटन आ चुका है तो कंटिन्यू टू पेमेंट का ये बटन मैंने यहाँ पे ऐड किया। आ, अब यहाँ पे देखेंगे काफ़ी यहाँ पे गैप दिख रहा है तो मैं इसको दोनों को पास पास ला सकता हूँ। कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पे जो एम एक्स ऑटो है एम एक्स ऑटो को मैं यहाँ पे कर देता हूँ M L auto okay so M L auto किया रिलोड किया आ, कोई फ़र्क नहीं पड़ा ठीक है? देख लेते हैं क्या दिक्कत है। सो यहाँ पे मैं पहले अप्लाई करूँगा बॉर्डर तो इससे मुझे पता चलता है कि कौन सा डिव कितने साइज़ का यहाँ पे क्रिएट हुआ। तो बॉर्डर अप्लाई किया तो ये देख सकते हैं ये मेन बॉर्डर आ गया। अब मैं क्या करूँगा कि जो दोनों कॉलम्स हैं इन दोनों में भी बॉर्डर अप्लाई कर देता हूँ ठीक है? सो मैं यहाँ पे भी इसमें बॉर्डर अप्लाई कर देता हूँ और यहाँ पे भी मैं इसमें बॉर्डर अप्लाई कर देता हूँ। Now reload किया तो यहाँ पे देखेंगे ये दोनों, ये वाला जो कार्ड है ये सेंटर में है अभी। ओके तो एम एल ऑटो मैंने अप्लाई किया तो मैं एक बार इसमें एम आर ऑटो अप्लाई कर देता हूँ। एम आर ऑटो ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा इसमें। ओके सही है, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो कार्ड है उसमें मुझे कार्ड जो है वो कार्ड का साइज़ है यहाँ पे, तो कार्ड को मुझे कार्ड का जो विड्थ है वो तो यहाँ पे प्रॉपर पहले से सेट ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो एम एक्स ऑटो अप्लाई किया है इसको मैं एम आर ऑटो करूँगा, ठीक है, तो ये फिर वर्क करेगा। रिलोड किया तो देखो एम आर ऑटो में इस साइड आ गया, तो एम एम एल ऑटो में ये राइट साइड में चला जाएगा। ओके नाउ रिलोड किया तो अभी देखेंगे ये राइट साइड में आ गया। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी है, तो इसमें मुझे कुछ अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये हमेशा ही लेफ्ट में ही होता है, ठीक है। तो अभी जो मैंने बॉर्डर अप्लाई किए हैं इन सबको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। सो ये बॉर्डर इसको मैंने यहाँ से रिमूव किया है, इसको भी यहाँ से मैंने रिमूव किया एंड देन फाइनली इसको भी हमने यहाँ से रिमूव किया। रिलोड किया पेज को तो ये इस तरह से हमको दिख रहा है। ओके सो ये जो चेकआउट पेज दिख रहा है मैं इसको यहाँ से हेडिंग को यहाँ से रिमूव करूँगा, ये उतना खास नहीं दिख रहा है। सो चलते हैं टॉप पे और यहाँ से हम इसको यहाँ पे रिमूव करेंगे। तो ये हमने यहाँ से इसको रिमूव किया, एच आर है यहाँ पे। इसके बाद मैं यहाँ पे दो लाइन का ब्रेक ऐड कर देता हूँ ताकि टॉप पे वो पूरा आ, हमारी स्क्रीन से चिपका हुआ ना दिखे। ओके ना वापस चलते हैं, पेज को रिलोड किया तो ये कुछ हमको इस तरह से देखेगा चेकआउट पेज। ओके आ, तो परफेक्ट है, अभी ज़्यादा डिज़ाइन पे काम नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें टाइम वेस्ट होता है। तो हम बेसिकली अभी लॉजिक पे बात करेंगे कैसे हमको पेमेंट करना। सो कंटिन्यू टू जब मैं पेमेंट करूँगा, सो कंटिन्यू पेमेंट करते ही मुझे क्या करना है, यहाँ पे इसी पेज में एक पेमेंट का जो है पॉपअप ओपन करना। जैसे कि मैंने इस पर क्लिक किया तो ये देखो कि पॉपअप आया, बट इसमें अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट यहाँ पे यूज़ की गई है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट बिल्कुल भी यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि जनरली क्या होता है जो भी django यहाँ पे सीख रहा होता है उसको ज़रूरी नहीं है कि जावा स्क्रिप्ट आता हो, ठीक है। तो मैं उसका जो प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि वो तो एक्चुअली यहाँ पे django सीखने आया है, ना कि जावा स्क्रिप्ट। तो मुझे जावा स्क्रिप्ट पे फोकस नहीं करना, मुझे django पे फोकस करना। तो मैं इसको बिना जावा स्क्रिप्ट के ही डायरेक्टली इस पॉपअप को यूज़ करूँगा, ओपन करूँगा। ओके, तो उसको हम देखेंगे कैसे हम यहाँ पे बिना जावा स्क्रिप्ट का यूज़ के सेम पेज पर पॉपअप को यूज़ कर सकते हैं, ओपन करते बिना एजेक्स रिक्वेस्ट सेंड किए। पेज को हम रिलोड करेंगे, सेम पेज आएगा और इस बार जो पॉपअप है वो यहाँ पे ओपन होगा। तो उससे पहले हमको यहाँ पे सीखना होगा कि कैसे हम यहाँ पे ऑर्डर वगैरह क्रिएट करते हैं यूजिंग रेजर पे। ओके, सो उसको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।